हेलो दोस्तों, मैं Amol Kasar आपके साथ ये कहने के लिए जुड़ चुका हूं कि अगले 10-15 दिन में भी हम अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं, हमारी सारी पढ़ाई हो जाएगी। भले आपने अभी पढ़ाई शुरू की है, आपने पढ़ा है, आपको लग रहा है कि आप भूल रहे हो, सब चीजें मिक्सअप हो रही है, बहुत ज्यादा पैनिक आपने क्रिएट करके रखा है, उस सबको भूल जाइए। मैं आपको कह रहा हूं कि सीधे-सीधे तरीके से कि पढ़ाई होती है, आराम से होती है। अब ना क्या हुआ दोस्तों कि कुछ बच्चों ने मुझे कहा कि सर हमें ना अ, इतना टेंशन आ रहा है कि पढ़ाई दिमाग में ही नहीं जा रहा है, ऐसा लग रहा है सर हम पढ़ रहे हो लेकिन भूल रहे हैं। आपको एक सिंपल बात कहता हूं मैं, सुनिए। आप इकोनॉमिक्स का एक चैप्टर पढ़ रहे हो, लॉ ऑफ डिमांड। अब जब इकोनॉमिक्स का आप चैप्टर पढ़ रहे हो, आपने वहां पे individual demand, market demand, determinants of demand, types of demand, law of demand, change versus variation, इतने सारे कंटेंट पढ़े। फिर आप आगे के चैप्टर पे गए, आप आए सप्लाई पे, है ना। सप्लाई पे आपने पढ़ा स्टॉक कंसेप्ट, फ्लो कंसेप्ट, उसके बाद determinants of supply, law of supply. अब आप थोड़ी देर में 10 मिनट बाद पीछे देखते हो, आपको लगता है इतना पढ़ा लेकिन याद क्यों नहीं आ रहा है, वो सप्लाई दो डिमांड मिक्स क्यों हो रहा है, बहुत ज्यादा कंफ्यूजन। और बेटा यही बहुत बच्चों का ऐसा ऐसे ऐसे सीन हो रहा है। मैं कह रहा हूं कि आप तुरंत क्यों रिकॉल कर रहे हो? पेपर में क्या आपको ऐसे आने वाला है क्या चैप्टर 1.1 से लेके लास्ट तक पूरा चैप्टर लिखो? नहीं, पेपर में आपको एक सवाल आएगा सिंपल सा, वो भी पेपर पैटर्न मैंने बताया, मैं इको की बात कर रहा हूं सिर्फ, ओसी हो, एसपी हो, अकाउंट्स हो, बेटा आप सबको मैंने जो वीडियो दिए ना प्लीज वो देखिए, रिक्वेस्ट है आपको। अगर बहुत ज्यादा पैनिकनेस हो रहा है कि सर हमको समझ में नहीं आ रहा है, प्लीज वो जो वीडियोस मैंने बनाए ना वो देखिए, आपको ऑब्जेक्टिव्स वाइज हर एक क्वेश्चन वाइज दिए है। आप लोगों को बताना मैं चाहता हूं कि आपको अगर डिमांड में से कोई सवाल पूछा जाएगा तो एक स्पेसिफिक सवाल होगा, जैसे पूछा law of demand with assumption. अब भाई तूने बाकी कुछ नहीं किया होगा, तूने उतना ही किया होगा, और वो अगर आ गया तो खत्म ना। फॉर एग्जाम्पल चेंज और वेरिएशन नहीं किया तो किधर कुछ हो रहा है। और तुम्हें पेपर में पूरे 10 के 10 चैप्टर याद नहीं करने होते, कुछ स्पेसिफिक उसमें भी ऑप्शन होते हैं सर, समझो इस बात को। एग्री डिसएग्री 5 पूछे आपको, 3 लिखने तो 2 तो ऐसे भी ऑब्जेक्टिव है। तो आप लोग इस पॉइंट को समझने की कोशिश करो, जो पढ़ रहे हो ना वो अच्छे से करो। आजकल देखो मैं वो ओसीएम का चैप्टर नंबर 2 ले रहा हूँ, क्योंकि वो ऐसे होता नहीं, बच्चे कॉमन पॉइंट करते हैं और फिर क्या लिखते हो नहीं पता। लेकिन 2 दिन से जो बच्चे जुड़ रहे हैं ना, ट्रस्ट में दोस्तों, लग रहा है आधा घंटा एकदम आराम से कर रहे हैं। क्या फर्क पड़ा सर? 2 दिन दिए, 2 दिन में 2 पॉइंट हो गए प्लानिंग और कंट्रोलिंग, और मुझे लगता है बहुत अच्छे से हुए। अभी भी क्यों डर रहे हो पैनिक? I know कि अभी सर आज की 6-7 तारीख आ गई, अभी बहुत कम दिन बचे, फिर इंग्लिश करना है, हिंदी करना है, डरो मत सर, वो याद नहीं आ रहा। पेपर से पहले मैं आपको बोल रहा हूँ हर चीज याद आएगी, पेपर में हर एक चीज याद आएगी आपको। मैं जितना कह रहा हूं उतना आप करिए। सर इकोनॉमिक्स की बात करूं, आपके question number 5 table based question, क्या क्वेश्चन आता है पहले वो देखिए ना, स्ट्रेटेजी तो समझिए, मेरे वीडियोस देखिए आप। आपको बता दूं क्वेश्चन नंबर 5 टेबल बेस्ड आता है क्या, उसका प्रैक्टिस किया क्या? बोले नहीं सर। अरे बेटा वो करो। सर कहां से करें? दिया है मैंने एक लेक्चर, वो वीडियो देखो, आराम से देखो, समझो, आपको अंडरस्टैंडिंग आ जाएगा कैसे सवाल पूछते हैं क्वेश्चन नंबर 5 में।
Economics question number 5 table based question. Sir वो ओसीएसपी ना जस्टिफाई में बहुत प्रॉब्लम आ रहा सर। अबे दोस्तों आपको जस्टिफाई 4 क्वेश्चन पूछते हैं, कितने? 4। 4 में से लिखने कितने आपको? 2। तो 4 में से अगर 2 क्वेश्चन लिखने आपको तो कितना ऑप्शन हो जाता है। एसपी में अगर आपको दिक्कत आ रही तो मैं आपको कह रहा हूँ चैप्टर 2 और 3 के अच्छे से करके रखो, वहां पे आपका 1-2 क्वेश्चन बन ही जाता है। ओसीएम में दिक्कत आ रही, चैप्टर 4 के सारे जस्टिफाई अच्छे से करो। और ओसी और एसपी का तो मेन चीज एडवांटेज क्या है कि टेक्स्ट बुक से बाहर वो ज्यादा पूछते ही नहीं कभी। आप दोनों साल के पेपर का एनालिसिस, वो भी मैंने वीडियो बनाया था, अब आपने देखा नहीं होगा और अब टाइम है नहीं कि वो वीडियो देखो, लेकिन भरोसा रखो मुझ पे। जितने 2 पेपर बोर्ड के हुए टेक्स्ट बुक के बाहर ना तो ऑब्जेक्टिव पूछा ना तो उन्होंने कोई मतलब मेन क्वेश्चन पूछा है। आपको याद नहीं आना ये आपका जो माइंडसेट है, मैंने कह रहा हूं कि पहले खुद पे भरोसा रखो सर। मतलब आप लोग इतने यूनिक हो कि आपके आई के रेटिना, आपका वो फिंगरप्रिंट्स, मतलब 150 करोड़ आबादी वाला देश, उससे भी ज्यादा अगर हम काउंट करें अभी तो किसी का फिंगरप्रिंट एक दूसरे से मैच नहीं हो रहा सर, आई रेटिना मैच नहीं हो रहा। हम कितने यूनिक है सर, हम पे हमारे ना मतलब असीमित बहुत ज्यादा पावर है इधर, लेकिन वो जिससे जान लिया उसको भला है, लेकिन जो ऑलरेडी इस दलदल में फंसा हुआ है, मेरा तो कुछ होगा ही नहीं, मैं तो क्या करूं, सोचते बैठने से कुछ नहीं होना बेटा। पहले शांत रहना है, टाइमर लो, नोटबुक लो, बैठो, देखो कि क्या हो रहा है, कितना लिख रहे हैं, कितना पढ़ रहे हैं। अगर आपको लग रहा है कि मैक्सिमम चीज हम पढ़ रहे हैं सर, हाँ, और लिख लिख के करो। अगर तुम्हारा ध्यान भटक जाता है, थियरी भी कर रहे हो सर, हम ना पढ़ते लेकिन हमारा मन में कहीं इधर उधर के ख्याल आते हैं। बेस्ट तरीका है कि आप ना नोटबुक लो कोई तो और उस पर लिखो, मतलब लिखे मतलब पूरा मत लिखना, हेडर लिखना, बाकी अंदर का पढ़ो। तो हेडर तो लिखो, उससे आपके हेडर वाले नोट्स भी बन जाएंगे। क्या लगता है दोस्तों आपको? तरीका ढूंढना पड़ेगा सर। ये लास्ट का टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। मैं बोल रहा हूँ सब होगा, सब होगा, सब होगा, सब होगा, अच्छे से होगा, सब याद भी आएगा, क्योंकि बहुत कुछ नहीं पूछते, ऑप्शन होते हैं। तो आप जो कर रहे हो वो अच्छे से करो, है ना, बहुत अच्छे से करो और tension mat lo. बाकी चीजें तो मैं हूँ आपके साथ जुड़ा ही रहूंगा। आई होप ये बच्चे को भी इस वीडियो से फायदा हुआ रहेगा, बहुत अच्छी बात है। ट्रस्ट मी, बोर्ड के पेपर बहुत ईजी होते हैं, हम लोग अच्छे से पढ़ेंगे और उसको ओवरकम कर लेंगे उस फेयर को। अकाउंट सब सब ईजी है सर, अकाउंट और इको तो बहुत छुट्टी है, ठीक है। उस पर मैं एक बात मैं करूंगा कल, एक आपको बताऊंगा कि क्या आपने फिलहाल फोकस करना चाहिए। अभी शॉर्ट में अगर बताओ तो ओसी, एसपी, मैथ्स ये ज्यादा फोकस पे रखो, ठीक है ना। फिर हिंदी और मराठी और इंग्लिश जो भी हो तो करना ही पड़ेगा, लेकिन इको और अकाउंट अभी फिलहाल वो छुट्टियों वाले दिन में भी डाल दिया तो भी चलेगा, है ना, क्योंकि अभी क्रूशियल टाइम है, थोड़ा स्ट्रैटेजी बनाना पड़ेगा, उसमें मैं आता ही हूँ थोड़ी देर में, ठीक है। चलो bye bye, take care, all the best. पढ़ो अच्छे से होगा और खुद पे भरोसा रखो, बाकी सब चीजें छोड़ दो। टेक केयर दोस्त।